This video is powered by CashKaro. CashKaro India's number one cashback and coupon website. मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अठानवे रुपए का रिचार्ज आप फ्री में कैसे करें, तो वीडियो को एंड तक देखना न भूलें। कभी ना कभी हमारी ज़िंदगी में एक ऐसा समय आता है जब हम जीने की सारी उम्मीदें छोड़ देते हैं। हमें ऐसा लगता है जैसे पूरी दुनिया हमारे खिलाफ हो चुकी है। लेकिन उन लोगों के लिए कुछ मिसाल है जो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। खुद को बदल डालने की सच्ची कहानियाँ जो किसी को भी आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर सकती हैं। ये वीडियो देखने के बाद बड़ी से बड़ी बीमारी या बुरे से बुरे हालात में भी आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक पाएगा। इन लोगों ने जो किया वो शायद आम लोगों के लिए नामुमकिन था। AMBER RACHDI. पाँच साल पहले ये लड़की खुद से ना चल पाती थी और ना ही खुद से नहा सकती थी। उसका वजन इतना ज़्यादा था कि उसे अपनी ज़्यादातर ज़िंदगी चार दीवारी के भीतर ही बितानी पड़ती थी। लेकिन दो हज़ार चौदह में एम्बर ने एक टीवी शो में हिस्सा लेने का फैसला किया, जिससे वो अपने सारे सपने पूरे करना चाहती थी। जब ये चौबीस साल की लड़की पहली बार एक डॉक्टर से मिली, तब लड़की का वजन दो सौ बानवे किलो था, जिस वजह से वो खुद को हिलाने में भी सक्षम नहीं थी। अंबर ने कहा कि उसे हमेशा खाने की लालसा रहती थी। खाने के लिए वो खुद को हमेशा तड़पता हुआ महसूस करती थी। असल में इस लड़की को लिम्फेडेमा नामक बीमारी थी। इस बीमारी की वजह से उसके शरीर में मौजूद टिश्यूज में बेहद सूजन आ चुकी थी और इस बीमारी से बाहर निकलने का एक ही रास्ता था और वो था एम्बर खुद से अपना वजन कम करे। डॉक्टर्स ने बताया कि उसका वजन कम करने के ऑपरेशन करने से पहले अंबर को खुद से कुछ किलो वजन कम करना पड़ेगा। उसे नहीं पता था कि वो ये सब कैसे करेगी। उसके लिए ये कोई आसान काम नहीं था। उसने मेहनत करनी शुरू करी और ये पाया कि उसके हर हिलने डुलने पर उसे बेहद दर्द का सामना करना पड़ता था। डॉक्टर्स ने उसके खाने पीने का पूरा तरीका ही बदल डाला, लेकिन इतनी समस्याओं ने भी अंबर को रोका नहीं। कई महीने तक खुद से मेहनत करने के बाद फाइनली डॉक्टर्स अंबर का ऑपरेशन करने को तैयार हो गए। लेकिन ये तो बस शुरुआत थी। ऑपरेशन के बाद अंबर को हर रोज़ पूरा पूरा दिन जिम में रहना पड़ता था, मेहनत करनी पड़ती थी। इसके बाद भी कई और ऑपरेशन अंबर के किए गए और इन सब काम में लड़की ने एक सौ अस्सी किलो वजन अपना कम कर लिया और तब से लेकर आज तक ये लड़की एक अच्छी जिंदगी जी रही है बिना किसी बीमारी के। Alex webb. आपने कई बार लोगों के मुंह से सुना होगा कि उन्हें धूप से एलर्जी है, या फिर आपने कई फिल्मों में ऐसे किरदारों को देखा होगा जो धूप में बाहर नहीं निकल सकते। बदकिस्मती से ऐसा ही कुछ alex webb के साथ सच में हो रहा है, लेकिन उनकी हालत कुछ ज़्यादा ही खराब है। इतनी खराब कि आज वो घर से बाहर निकलते हैं तो लोग उनकी तरफ एक अलग ही नज़रिए से देखते हैं। इंग्लैंड के रहने वाले एलेक्स को वहाँ के लोग आज एक वैम्पायर जैसा मानने लगे हैं, क्योंकि वो कभी भी खुद को धूप में बाहर नहीं निकाल सकते। धूप में बिना किसी प्रोटेक्शन के खड़े होने पर एलेक्स की जान तक जा सकती है और इस वजह से कुछ भी काम करने के लिए एलेक्स को शाम या रात का इंतज़ार करना पड़ता है। और अगर दिन में उन्हें कभी बाहर जाना भी पड़ता है तो भी वो एक खास तरह का सूट पहनकर ही बाहर निकलते हैं, जिससे उनका शरीर ढका रहता है। और कुछ इस तरह ही एलेक्स ने अपनी ज़िंदगी के पच्चीस साल आज निकाल दिए हैं। उनके घर में हर खिड़की और दरवाजे को सख्त तौर पर बनाया गया है, जिससे धूप का नाम और निशान अंदर ना आ सके। ये सब उनके पैदा होने से ही शुरू हुआ। जब वो कुछ ही महीनों के थे तब उनके माता पिता पहली बार उन्हें धूप में बाहर लेकर आए और सिर्फ दस मिनट में ही बच्चे की त्वचा पूरी तरह से लाल हो गई। और आप शायद विश्वास ना करें, पर एलेक्स की त्वचा आम लोगों से दस हजार गुना ज़्यादा सेंसिटिव है। लेकिन इस कहानी का अंत कुछ हद तक अच्छा हुआ। डॉक्टर्स द्वारा एक खास तरह का मास्क एलेक्स के लिए बनाया गया, जो एक त्वचा का ही काम करता है। कई हजार स्कैन्स लेकर बनाया गया ये मास्क एलेक्स के मुंह पर पूरी तरह से फिट बैठता है। ये इतना पतला है कि कोई पहचान भी नहीं सकता कि एलेक्स ने मास्क पहना हुआ है। katie cooke, उन्नीस साल की ये लड़की हम सभी के लिए एक उदाहरण है कि अगर हम सच में कुछ करना चाहते हैं तो उसके लिए कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। प्रोफेशनल रनर बनने से आज तक कैटी को भी कोई नहीं रोक पाया। मैंने कहा कोई भी नहीं, मतलब एक ऐसी बीमारी भी उसे रोक नहीं पाई जिससे उसकी जान तक जा सकती है। हर रोज़ कैटी को पूरे दिन में सोलह बार दौरे पड़ते हैं, जिसमें वो कहीं भी बेहोश होकर गिर जाती है। किस्मत से कुछ ही देर में वो वापस भी उठ जाती है। कमाल की बात यह है कि दुनिया का कोई भी डॉक्टर कैटी की बीमारी का इलाज नहीं कर पाया है। अब इतनी गंभीर बीमारी होने के बाद भी कैटी के लिए अकेले भाग पाना मुश्किल था, क्योंकि कई बार तो ग्राउंड का एक चक्कर लगाने में ही उसे कई दौरे आ जाते थे, जिसके लिए उसने एक ट्रेनर अपने साथ रखा। ये दोनों आज भी एक साथ दौड़ लगाते हैं और आज कैटी एक प्रोफेशनल रनर बन चुकी है। तो अगली बार जब आप भी भागने का सोचें लेकिन आपका आलस आपको रोक रहा हो तो जरा कैटी को याद कर लें, हो सकता है आपका दिमाग बदल जाए। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप रिचार्ज फ्री में कैसे कर सकते हैं, सिर्फ कुछ सिंपल स्टेप्स में। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पे क्लिक करें और अपनी प्रोफाइल बना लें। आप प्रोफाइल Facebook या ईमेल आईडी के साथ बना सकते हैं। इससे आपको मिलेंगे पूरे पच्चीस रुपये फ्री Sign-Up bonus, जो कि रियल कैश है और आप इसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आपको फ्री का पच्चीस रुपये का बोनस आपको आईडी बनाते ही कैश करो अकाउंट में माई अर्निंग सेक्शन में शो होने लगेगा। वीडियो में दी गई दूसरी लिंक पर क्लिक करके आप अमेजन रिचार्ज के ऑफर पर पहुंच जाएंगे। फिर आपको एक्टिवेट रिवार्ड्स पर क्लिक करना है। फिर आपको बस विजिट रिटेलर पर क्लिक करना है और आप अमेजन रिचार्ज की वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। वहां पर अमेजन पे का कैशबैक ऑफर कलेक्ट करें और ऑर्डर now पर क्लिक करें।
अपनी फ़ोन डिटेल्स डालिए। कमाल की बात यह है कि ये ऑफ़र किसी भी ऑपरेटर पर अवेलेबल है। पे नाउ पर क्लिक करें। इसके बाद अपने कैश करो अकाउंट पर वापस जाएं और माई अर्निंग्स पर क्लिक करें। पचास रुपये का रिवार्ड चौबीस घंटे के अंदर ट्रैक हो जाएगा और पचास रुपये का रिवार्ड आपको पेंडिंग सेक्शन में शो होने लगेगा और ये रिवार्ड आपको दस दिन में कंफर्म हो जाएगा। इनको आप अमेजन गिफ्ट कार्ड में रिडीम कर सकते हो अगर इनका बैलेंस ढाई सौ या इससे ऊपर हो। कैश करो आपकी सभी ज़रूरतों के लिए अमेजन पर विभिन्न कूपन प्रदान करता है। हर खरीदारी पर रिवार्ड और कैशबैक पाने के लिए कैश करो के माध्यम से अमेजन पर खरीदारी करें। आप कैश करो के थ्रू पंद्रह सौ से ज़्यादा ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट्स पर शॉपिंग कर सकते हैं और अपना पैसा बचा सकते हैं। कैश करो का ऐप डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करें। आप कैश करो के व्हाट्सएप को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। फ्री लूट डील्स पाने के लिए दस लकी विनर्स को एक हज़ार रुपये के वाउचर्स दिए जाएंगे। वो अमेजन या फिर फ्लिपकार्ट के होंगे। आपको बस हाई भेजना है और लिंक पर क्लिक करने के बाद आप अपने आप कैश करो के व्हाट्सएप पर ऐड हो जाएंगे। आप कैश करो का नंबर सेव करना बिल्कुल न भूलें। rachael farrokh. दोस्तों, मैं शुरुआत में ही आपको एक लड़की के बारे में बता चुका हूं जिसका वजन तीन सौ किलो के आसपास का था और वो लड़ रही थी अपनी ज़िंदगी से कि कैसे भी उसका वजन कम हो जाए। लेकिन अब मैं बात कर रहा हूं rachael farrokh की, एक महिला जिसकी लंबाई पाँच फुट सात इंच की है लेकिन उसका वजन सिर्फ सत्रह किलो है। असल में राचेल को खाने की समस्या है, कुछ भी खाया पिया उनके शरीर को नहीं लगता। इसके अलावा उन्होंने कई डॉक्टर से संपर्क किया लेकिन सभी ने किसी बड़े हॉस्पिटल में इलाज करवाने के लिए उनको सलाह दी, लेकिन उनके पास इतना पैसा नहीं था कि वो इस बीमारी का इलाज किसी बड़े हॉस्पिटल में करवा सके। पर उन्होंने हार नहीं मानी, बल्कि लोगों से मदद मांगी और चंदा इकट्ठा करना शुरू किया। राचेल की गंभीर बीमारी को देखते हुए लोगों ने दिल खोलकर उनकी सहायता करी। उनका इलाज कैलिफोर्निया और पोर्टुगल में किया गया। उनका इलाज आज भी चल रहा है और अब वो यूनाइटेड स्टेट्स में आकर लोगों को इस बीमारी के प्रति जागरूक करने का काम कर रहे हैं। दोस्तों, आपको इनमें से सबसे बढ़िया कहानी किसकी लगी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए हो तो कमेंट में पार्ट टू जरूर लिखें। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए Mysterious Dunia को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।